हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फिटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये जितने भी सारे क्वेश्चन रहने वाले हैं, ये सभी sk_jha sir हैं, इन्हीं के बुक से लिया गया है। ओके फ्रेंड्स, और ये सेट 84 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 83 सेट दे रखा है। अगर आप लोगों ने उन सभी वीडियोस को नहीं देखा तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में सभी मिल जाएगा आपको। ओके फ्रेंड्स, और अगर आपको इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, वह क्या प्रक्रिया है जिसे गेज ब्लॉक व फ्लैट्स को फिनिश करने के लिए उपयोग किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि लैपिंग। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो वह लैपिंग प्रक्रिया है जिसे गेज ब्लॉक व फ्लैट्स को फिनिश करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। अगला है गेज ब्लॉक यह आयताकार ब्लॉक में पाए जाते हैं। अगला है स्लिप गेज को हाई क्वालिटी टूल स्टील से बनाया जाता है तथा लेपिंग करके फिनिश किया जाता है। अगला है इसके प्रयोग से अन्य सूक्ष्ममापी यंत्रों की शुद्धता का भी चेक किया जा, जा सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि मानक ट्विस्टेड ड्रिल का आकार लीनियर माप द्वारा निर्दिष्ट होता है, यह गलत है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो मानक ट्विस्टेड ड्रिल का आकार लीनियर माप द्वारा निर्दिष्ट होता है, ये गलत है। अगला है ट्विस्ट ड्रिल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कुछ पॉइंट्स को। तो ट्विस्ट ड्रिल ही आजकल सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है। अगला है इसके प्रयोग से छीलन यानी कि चिप्स आसानी से बाहर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, डाई को घुमाने के लिए उपयोग किए जाने वाले हैंडल को कहते हैं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि डाई स्टॉक कहते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो डाई को घुमाने के लिए उपयोग किए जाने वाले हैंडल को डाई स्टॉक कहा जाता है। अगला है, अब डाई स्टॉक के बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक डिवाइस है जिसका प्रयोग एक्सटर्नल थ्रेडिंग करते समय डाई को पकड़ने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, जॉब पर लगे उच्च धब्बों को किसके द्वारा साफ व सटीक रूप से किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि स्क्रैपर द्वारा। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो जॉब पर लगे उच्च धब्बों को स्क्रैपर द्वारा साफ व सटीक रूप से किया जाता है। अगला है, स्क्रैपर के बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्क्रैपर एक विधि है जिसमें सरफेस से हाई स्पॉट को दूर किया जाता है, जिससे पार्ट को आपस में परिशुद्धता में फिट किया जा सके। अगला है, इसका प्रयोग धातु को सजाने के लिए भी किया जाता है। अगला है, स्क्रैपर विभिन्न प्रकार के पाए जाते हैं। कौन-कौन सा? तो पहला है फ्लैट स्क्रैपर, दूसरा है हाफ राउंड स्क्रैपर, तीसरा है थ्री स्क्वायर स्क्रैपर, चौथा है बुल नोज स्क्रैपर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किसका प्रयोग करके चीजल बनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि हाई कार्बन स्टील का प्रयोग करके चीजल बनाई जाती है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो हाई कार्बन स्टील के प्रयोग करके चीजल बनाई जाती है। अगला है, इसके कटिंग एज के लगभग 25 से 35 एम एम तक के भाग को हार्ड व टेम्पर किया जाता है। अगला है, इसकी बॉडी प्रायः षष्ठभुजाकार होती है। अगला है, इसके द्वारा काटा हुआ भाग अधिक शुद्ध नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जॉब पर उठे हुए हाई स्पॉट्स खरोचों को दूर करने एवं हार्ड फिनिश लाने के लिए किस फाइलिंग का प्रयोग किया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ड्रॉ फाइलिंग का प्रयोग किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फाइलिंग की विधि निम्न प्रकार के हैं, कौन कौन सा है? तो पहला है स्ट्रेट फाइलिंग, दूसरा है क्रॉस फाइलिंग, तीसरा है ड्रॉ फाइलिंग। अब आइए तीनों के बारे में एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं स्ट्रेट फाइलिंग के बारे में। तो इस विधि में वॉइस के बिल्कुल सामने खड़े होकर रेती को सीधा चलाया जाता है। इस विधि में अधिक धातु कटती है। अब डिस्कस करेंगे क्रॉस फाइलिंग के बारे में। तो इस विधि में रेती को जॉब के एक कोने से दूसरे कोने तक एक स्ट्रोक में पूरा चलाया जाता है। अब डिस्कस करेंगे ड्रॉ फाइलिंग के बारे में। तो जॉब पर उठे हुए हाई स्पॉट्स खरोचों को दूर करने एवं हाई फिनिश लाने के लिए ड्रॉ फाइलिंग की जाती है। तो आई होप आपको तीनों समझ में आ गया होगा, स्ट्रेट फाइलिंग, क्रॉस फाइलिंग और ड्रॉ फाइलिंग के बारे में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किस धातु के लिए फाइन पिच वाले दांतों के हेक्सा ब्लेड अधिक प्रभावशाली होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पतले सेक्शन वाली धातुओं के लिए। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो पतले सेक्शन वाली धातुओं के लिए फाइन पिच वाले दांतों के हेक्सा ब्लेड अधिक प्रभावशाली होती है। अगला है हेक्सा ब्लेड द्वारा किसी कल पुर्जों को काटते समय हेक्सा ब्लेड के दांते सामने की तरफ होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, फाइलिंग के दौरान रेती द्वारा कटे कण रेती के दांतों में फंस जाते हैं, यह कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पिनिंग ऑफ फाइल कहलाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2015 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो फाइलिंग के दौरान रेती द्वारा कण रेती के दांतों में फंस जाते हैं, पिनिंग ऑफ फाइल कहलाता है, यानी इसी को पिनिंग ऑफ फाइल कहा जाता है। अगला है इसे फाइल कार्ड फाइल कार्ड से साफ किया जाता है। अगला है फाइल की जो हार्डनेस होती है वो 60 से 64 एच आर सी होती है। अगला है फाइलिंग के लिए अलाउंस भी कम रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा ट्विस्ट ड्रिल के रॉड पर फ्लूट्स काटे जाते हैं?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि मिलिंग। और ये जो प्रश्न जो है वो 2013 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो मिलिंग प्रक्रिया द्वारा ट्विस्ट ड्रिल के रॉड पर फ्लूइड्स काटे जाते हैं। अगला है, धातु कास्ट या प्लास्टिक को मिलिंग मशीन द्वारा काटने की क्रिया मिलिंग या पेशन या धारी डालना कहलाता है। अगला है, मिलिंग मशीन एक बहुगुणी मशीन टूल है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, प्रायः ग्राइंडिंग व्हील पर प्रयोग में लाया जाने वाला बॉन्ड है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि विट्रीफाइड। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रायः ग्राइंडिंग व्हील पर विट्रीफाइड बॉन्ड प्रयोग में लाया जाता है। अगला है, जिस पदार्थ के द्वारा एब्रेसिव ग्रेस को आपस में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो बॉन्ड कहते हैं। अगला है, यह अधिक धातु को काट सकता है। अगला है, इसे अंग्रेजी अक्षर के कैपिटल भी से इंगित करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, रफ फाइल का प्रयोग निम्न में से कब किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि धातु को शीघ्रता से रगड़ने के लिए किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो रफ फाइल का प्रयोग धातु को शीघ्रता से रगड़ने के लिए किया जाता है। अगला, इसकी चिकनाहट बहुत कम होती है। अगला है, इसका प्रयोग मुलायम और अधिक धातु काटने में किया जाता है। अगला है, इस ग्रेड को 100 से 450 एम एम लंबी फाइल में दांतों की संख्या 4.5 से 10 प्रति सेंटीमीटर होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, ट्विस्ट ड्रिल को धातु के अंदर जाने में सहायता प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि डेड सेंटर। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इस प्रकार के ड्रिल में इसकी बॉडी पर फ्लूइड्स ट्विस्ट किए हुए होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फाइल में कटिंग एक्शन होता है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बेली पर। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फाइल में कटिंग एक्शन बेली पर होता है। अगला है फाइल एक कटिंग टूल है। अगला है इसके द्वारा बहुत कम धातु काटी जा सकती है। अगला है जिस क्रिया के द्वारा फाइल से धातु को रगड़ा जाता है उससे क्या कहते हैं? तो फाइलिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मिल फाइल में किस प्रकार का कट दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बस्टर्ड कट दिया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो मिल फाइल में बस्टर्ड कट दिया जाता है। अगला है इसे फ्लोट फाइल या लेथ फाइल भी कहते हैं। अगला है यह ड्रॉ फाइलिंग का प्रकार है। अगला है यह फ्लैट जैसी होती है जिसके एक या दोनों छोर पर गोलार्ध में दांत बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वर्गाकार फाइल का प्रयोग इसकी फाइलिंग के लिए होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वर्गाकार जॉब पर फाइलिंग के लिए होता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्गाकार फाइल का प्रयोग वर्गाकार जॉब की फाइलिंग के लिए किया जाता है। अगला है इस फाइल का क्रॉस सेक्शन वर्गाकार होता है। अगला है इसके चारों फेस पर डबल कट दांत कटे होते हैं। अगला है इस फाइल का मुख्य प्रयोग वर्गाकार या आयताकार सुराखों को बनाने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अभी तक आप लोगों ने खजाना वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख लें, क्योंकि पाँच से छः नंबर तो यहाँ से फिक्स आएंगे ही आएंगे, हंड्रेड परसेंट यहीं से आएंगे। और फ्रेंड्स यानी इससे ज़्यादा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि कम से कम पाँच से छः प्रश्न यहीं से पूछे ही जाएंगे। और फ्रेंड्स ये सभी ट्रेडर के लिए है। ओके फ्रेंड्स, इसीलिए एग्जाम से पहले इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। Okay friends, thanks for watching.